Hello friends, cooking with Poonam Sangwan के चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज की रेसिपी है दूध में घोलकर besan ki barfi banana. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी बेसन लिया है और बेसन लेने के बाद में अब इसमें डाल देंगे चार चम्मच सूजी। सूजी आप कौन सी मोटी पतली ले सकते हो। सूजी डालने के बाद में अब लेना है एक कटोरी दूध। जिस कटोरी से बेसन लिया है उसी कटोरी से एक कटोरी दूध लिया है। किसी कप या कटोरी का नाप कर लेना है। दूध अब थोड़ा थोड़ा डाल के गोल बना लेना है। थोड़ा थोड़ा करके डालना है ताकि इसमें गुठली लम्स ना पड़े। तो यहाँ पर मैंने सारा दूध डाल दिया है और डालने के बाद में अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अच्छी तरह से मिक्स होने के बाद में अब ढक के 10 मिनट के लिए रख देंगे। इसमें सूजी में और बेसन में अच्छी तरह से दूध एब्जॉर्ब हो जाएगा। तो अब बर्फ़ी को सेट करने के लिए बर्तन तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक छोटी थाली ली है और छोटी थाली में घी लगा दिया है और घी लगाने के बाद में सिल्वर पेपर लगा दिया और सिल्वर पेपर के ऊपर भी घी लगा देंगे और अब साइड में रख देते हैं। तो चलिए अब गैस के पास से चलते हैं। तो गैस के ऊपर कढ़ाई रखती है और कढ़ाई में दो चम्मच घी डाल दिया है और छोट खाने वाली छोटी चम्मच होती है वो चार चम्मच घी है। और घी को गर्म नहीं होने देना है और ना ही कढ़ाई को गर्म होने देना है और नॉर्मल घी में ही अभी वो बैटर को डाल देंगे। और बैटर डालने के बाद में अच्छी तरह से चलाते रहना है और गैस को मीडियम टू स्लो रखेंगे। मीडियम टू स्लो गैस को ऊपर रखते हुए 10 से 15 मिनट तक सेक लेना है और अब इसमें अच्छी तरह से खुशबू आए तब तक सेकना है। तो अगर दोस्तों आपको besan ki barfi ki recipe पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आठ से सात मिनट हो गए थे सेकते हुए, तो आठ से सात मिनट और लग जाएंगे सेकने में। तो ये सेकना सेकते हैं तब कढ़ाई में चिपकता बहुत है। तो नॉन स्टिक वाले कढ़ाई में नहीं चिपकेगा और एल्युमिनियम वाले कढ़ाई में चिपकता है, तो इसलिए लगातार चलाते रहना है। तो ये बर्फ़ी बहुत ही सॉफ्ट और नरम बनेगी, मोहनथाल जैसा ही टेस्ट आता है। तो पहले से काफ़ी खिला खिला हो गया है। चार से पाँच मिनट और सेक लेना है।
तो यहाँ पे बेसन सीख के रेडी हो गया है। तो अब चाशनी बनाते हैं। तो चाशनी बनाने के लिए गैस के ऊपर एक छोटा पतीला रख दिया है और अब लेंगे एक कटोरी चीनी और एक कटोरी पानी और अच्छी तरह से चीनी को मेल्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे चीनी को मेल्ट होने के बाद में एक उबाल ले आएंगे। तो यहाँ पे चाशनी एक तार या दो तार की नहीं बनानी है। चीनी को मेल्ट होने के बाद में एक उबाल ले आएंगे और उबाल ले आने के बाद में गैस को बंद कर देंगे। तो एक उबाल आ गया है। उबाल आने के बाद में अब गैस को बंद कर देंगे। तो अब कढ़ाई को दोबारा से गैस के ऊपर रखेंगे और अब थोड़े थोड़े करके चाशनी डालते रहेंगे और अच्छी तरह से मिक्स करते रहेंगे और गैस को मीडियम टू स्लो ही रखना है। और गैस को घोल को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए सात से आठ मिनट तक गैस के ऊपर और चलाना है। तो अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। तो अब बेसन का हलवा जैसी बन गया है। तो सा-, सात से आठ मिनट तक चलाएंगे तो अच्छी तरह से डो बन जाएगा। और जब तक चलाना है जब कढ़ाई से छोड़ना स्टार्ट हो जाए। तो यहाँ पर कढ़ाई को छोड़ना स्टार्ट कर दिया था। तो अब गैस को बंद कर देंगे। गैस को बंद करने के बाद में एक बर्तन में जो सेट किया था उसमें निकाल लेंगे और अच्छी तरह से सेट कर देना है। तो अच्छी तरह से सेट हो गया है और अब इस पे डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ पे मैंने बादाम डाल दिया है छोटे-छोटे पीस करके और अच्छी तरह से दबा देंगे। और अब ठंडा होने के लिए एक से डेढ़ घंटे के लिए रख देते हैं। तो एक से डेढ़ घंटा हो गया था, ठंडा हो गया है। तो अब बर्फ़ी को दूसरे बर्तन में निकाल लेते हैं और फिर बर-, बर्फ़ी को कट करेंगे। तो अब बर्फ़ी को चाकू से कट कर लेते हैं। तो यहाँ पे besan ki barfi बनके रेडी हो गई है। तो आपको ये रेसिपी अच्छी लगी कमेंट करना। धन्यवाद।